Hi everyone, good evening all of you. Hope you all are safe and healthy at home. So आज की इस क्लास में हम क्लास थर्ड की EVS करेंगे। चैप्टर नंबर 5 पर हम आ चुके हैं and the chapter name is Chhotu's house. इसमें, अ, इसमें चैप्टर में सबसे पहले हम इस पूरे चैप्टर को अच्छे से रीड करेंगे। मैं इस चैप्टर को पूरा एक्सप्लेन करूंगी और इन द एंड इसमें लगभग 20 क्वेश्चंस बन रहे हैं हमारे। उन 20 क्वेश्चंस को हम, मैं आपको पूरा लिखकर उनके आंसर्स आपको एक्सप्लेन करूंगी। So let's start for the delay. इस चैप्टर में, अ, छोटू की स्टोरी बताई गई है। छोटू एक गांव को बिलोंग करता है और एक वो मुंबई जैसे बड़े शहर में आता है। अ, मुंबई जिसमें बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है, बहुत बड़ी एक सिटी है। वहाँ पर छोटू आता है और वो काम की तलाश में आता है मुंबई जैसे बड़े शहर में, लेकिन उसके पास पैसे नहीं होते हैं, ना ही उसके पास घर होता है। तो वो इधर उधर भटकता है, घूमता है और फिर उसको एक सड़क के साइड में उसको एक पाइप दिखाई देती है जिसे वो अपना घर समझ लेता है, उसे अपना घर बना लेता है। वो उसी में अपना वाटर स्टोरेज का, उसी में, आ, अपना बेडरूम, उसी में किचन, उसी में अपना गेस्ट सिटिंग एरिया, सब चीज़ें वो उसी में बना लेता है। So let's start. Chhotu's came to Mumbai for the first time. जो छोटू है वो मुंबई पहली बार आता है। आप जैसे पिक्चर में देख रहे हो ना, ये जो लड़का खड़ा है इधर, ये छोटू है। आ, फिर आप देखो दूसरी वाली पिक्चर में देखो, आ, बहुत ज़्यादा तेज़, आ, हवा चल रही है, बारिश आ रही है और जो छोटू है वो ऐसे ब्लैंकेट पहन के, आ, ब्लैंकेट ओढ़ के इस, आ, साइड में बैठा हुआ है क्योंकि उसके पास घर नहीं है और ना ही उसके पास पैसे हैं कि वो कहीं पर, अ, रेंट पे घर ले सके या कहीं पर रह सके। तो फिर उसको अचानक, अ, सड़क के साइड में एक पाइप दिखाई देती है, अ, तो उसे वो अपना घर बना लेता है। वो उसी में अपना टाइम स्पेंड करता है, उसे अपना बेडरूम बना लेता है, वहीं आसपास में अपने कपड़े सुखाने लग जाता है वो। और उसके साइड में जो पेड़ है, अ, उससे वो वहीं पे अटैच करके एक गेस्ट एरिया भी बना लेता है और वाटर स्टोरेज का भी काम वहीं पे स्टार्ट कर देता है और वहीं पे अपना खाना वाना पकाना शुरू कर देता है वो।
जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो, ये एक लड़का आता है और छोटू को पता चलता है कि ये लड़का उसी के गांव से आया है और वो यहाँ पर जॉब ढूंढने के लिए आया है, नौकरी ढूंढने के लिए आया है, पैसे कमाने के लिए आया है। तो वो उस मोनू को अपने ही उस पाइप वाले घर में रहने के लिए इनवाइट करता है। और उसको इनवाइट करने के, अ, दो रीज़न हो सकते हैं कि जो मोनू है वो उसके गांव से बिलोंग करता था और जो छोटू है वो काफ़ी अकेला था, उसे भी कंपनी चाहिए थी, किसी का साथ चाहिए था। तो उसने सोचा क्यों ना हम दोनों इस पाइप वाले घर में ही रह ले, क्योंकि मोनू के पास भी घर नहीं था और दोनों फिर, अ, मिलकर उस पाइप में रहने लगे।
आगे इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं। Study the picture carefully and answer the following. हमने पिक्चर्स को अच्छे से पढ़ लिया है, अब इन क्वेश्चंस का हमें आंसर देना है। मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चंस पढ़ के बताऊंगी, इनके आंसर्स मैं वीडियो के एंड में दूंगी, क्योंकि बेटा यहाँ पे स्पेस नहीं होता इतना सफिशिएंट। मैं इनके आंसर कहाँ पे लिखूँगी। तो फिर मैंने वीडियो के एंड में नोटबुक में इन क्वेश्चन और आंसर्स लिखे हैं ताकि आपको इजीली समझ आ जाए और आप लोग कंफ्यूज भी ना हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what did Chhotu think when he looked at the pipe. जब छोटू उस पाइप को देखता है तो क्या सोचता है कि इस पाइप को मैं अपना घर बना लेता हूँ जो कि मुझे सर्दी, गर्मी और बैड वेदर से मुझे ये बचाएगा। How did Chhotu use the pipe. वो छोटू को, जो छोटू होता है वो पाइप को कैसे यूज़ करता है। छोटू उस पाइप को घर की, अपना घर बना लेता है, उसे एज अ होम यूज़ करता है। Into which part did Chhotu divided the pipe and its surrounding area. जो छोटू होता है वो उस पाइप को कैसे डिवाइड करता है और उसके आसपास के एरिया को कैसे वो डिवाइड करता है। जो छोटू था वो उस घर के आसपास के एरिया को देखा था ना अपने किचन में, क्लोथ ड्राइंग रूम में और उसको बेडरूम के तौर पर ऐसे डिवाइड कर लेता है। In which part of this house will Chhotu like to spend most of his time. जो छोटू था वो अपने घर के किस पार्ट में सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड करना उसे अच्छा लगता था। आ, तो उसे गेस्ट रूम में टाइम स्पेंड करना अच्छा लगता होगा क्योंकि वहाँ पर उसे कोई ना कोई मिलने आता था जिसके साथ वो अपना टाइम स्पेंड करता था और उसे कंपनी भी मिल जाती थी। में आपको एक पिक्चर ड्रॉ करनी है अपने घर की और उसमें कलर करना है। Who all live with you in your house. आपके घर में आपके साथ कौन कौन रहता है, तो आपको उनके नाम लिखने हैं। आपके mother, father, brother, sister, grandmother, grandfather, आपके ब्रदर, सिस्टर, अंकल, आंट, आपके कज़न्स, वो सभी आपके साथ आपके घर में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Chhotu divided the pipe into different parts, write the name names of different parts of your house. जैसे कि छोटू ने अपने घर को, उस पाइप को एक अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ था, ऐसे ही आपका घर भी डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइडेड है, आपको उनके नाम लिखने हैं। तो आपके घर में क्या आता है, बेडरूम है, किचन है, वॉशरूम है, टॉयलेट और आपका ड्राइंग रूम है, डाइनिंग रूम है, स्टडी रूम है, ये सब है, तो आप उन सबके नाम लिख सकते हैं। How much time in a day do you spend in each part of your house. आप अपने घर के हर एक पार्ट में कितना टाइम स्पेंड करते हैं आपको वो लिखना है। आप वॉशरूम में कितना टाइम स्पेंड करते हैं, किचन में कितना कर रहे हैं, स्टडी रूम में कितना कर रहे हैं, बेडरूम में कितना कर रहे हैं, आपको वो टाइमिंग यहाँ पे लिखना है। Is there any part of your house when where a particular member of your family spends more time. आपके घर का कोई ऐसा पर्टिकुलर मेंबर हो जो किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पर ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहा हो, आपको उसका नाम लिखना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप मदर लिख सकते हैं, जो मदर होती है वो किचन में ज़्यादा टाइम स्पेंड करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, is there any part of your house where a particular family member never goes और goes for a short time. आपके घर के कोई पर्टिकुलर फैमिली मेम्बर
जो कि घर के किसी पार्ट में या तो जाता ही नहीं है, अगर वो जाता है तो काफ़ी शॉर्ट टाइम के लिए जाता है। तो आप यहाँ पर किचन कर सकते हैं। किचन में जो आपके फादर है, आपके ग्रैंडफादर, ग्रैंड मदर कोई भी है, आप अपने अकॉर्डिंग इसका आंसर लिख सकते हैं। You must have seen that some animals also live with us in our house. आप देखते होंगे कि आपके घर में आपके साथ बहुत से एनिमल्स भी रहते हैं, जैसे काउ, डॉग, कैट, फिशेस भी रखते हैं लोग घर में। बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं। कुछ एनिमल्स होते हैं जो हमारी मर्जी से हमारे घर में रहते हैं और कुछ होते हैं जो हमारी मर्जी के बगैर हमारे घर में रहते हैं। इसमें आ, इसी से रिलेटेड एक पोयम भी है इसमें, home sweet home. You always tell me mother the house belongs only to us. कि माँ माँ तुम हमेशा मुझे यही बताती हो कि ये घर हमारा है। But how do I believe that mother, लेकिन माँ मैं आपकी बात पर विश्वास कैसे करूँ। When I know it belongs to many more, जबकि मैं जानता हूँ कि यहाँ पर हमारे अलावा और भी बहुत से लोग रहते हैं। Look mother how these mice are playing catch catch together. माँ देखो कैसे ये चूहे आपस में पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं। And how look and look how these mosquitoes fly and how peaceful lies the happy spider. आप देखो कि जो ये मच्छर है वो कितने आराम से उड़ रहे हैं, जो स्पाइडर है वो कितनी शांति से बैठी हुई है। And look mother at the lazy lizard, how slowly it crawls to and fro. और माँ उस सुस्त पड़ी छिपकली को देखो जो कितनी धीरे धीरे गश्त लगाकर चल रही है। And look at so many black ants all marching in a row. और आप इन काली चींटियों को देखो ये कैसे कतार बांधे हुए चल रही है। And look outside in the courtyard the birds are all pecking about. और आप बाहर उन पक्षियों को देखो वो कैसे आपस में एक दूसरे पर झपट रहे हैं। Just like when my sister and I sometimes fight, quarrel and shout. बिल्कुल मेरी और मेरी बिल्कुल मेरे और मेरी बहन की तरह, जैसे कि हम दोनों आपस में लड़ते हैं ऐसे ही वो सारे एनिमल्स आपस में एक दूसरे पर झपट रहे हैं और एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। Is why I say dear mother, इसलिए मैं बोलता हूँ मेरी माँ, don't think this house is only ours. इस घर को आप सिर्फ अपना ना समझे। It's dear to us and all who live here and have been living for many years. यह घर उन सभी का है जो यहाँ पर काफ़ी सालों से रह रहे हैं। डू you know, देखो साइड में आपको जो ये दिख रहा है ना, ये ब्लू से बॉक्स में, इसको ध्यान से पढ़ना है। डू you know, क्या आप जानते हैं, रैट्स हैव पुअर आईसाइट, जो चूहे होते हैं उनकी जो नज़र होती है, जो देखने की क्षमता होती है वो बहुत ही ज़्यादा कम होती है। But have excellent sense of smell, touch and taste, लेकिन उनकी जो स्मेल करने की, टच और टेस्ट करने की सेंस बहुत ही अच्छी होती है उनकी। और नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको जो आपके घर के आसपास जो एनिमल्स मिलते हैं, आपके घर में जो एनिमल्स मिलते हैं मेनली, उनकी पिक्चर आपको ड्रॉ करनी है और आपको उनमें कलर करना है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है यहाँ पर, do you keep your house clean and how, क्या आप अपने घर को साफ रखते हैं और कैसे, आपको वो लिखना है यहाँ पर। वीडियो के एंड में मैं आपको पूरा रिटर्न में इन क्वेश्चंस के आंसर दूंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who all help to keep your house clean, आपके घर को क्लीन करने में कौन हेल्प करता है। Where do you go to freshen up in the morning, आप मॉर्निंग में फ्रेश होने के लिए कहाँ जाते हो। Where do you throw the garbage of your house, आप अपने घर के कूड़े को कहाँ पर डालते हो, आपको ये लिखना है। नेक्स्ट है इसमें
The area around your house clean, क्या आपके घर के आसपास का एरिया साफ रहता है। Do you use a toilet in or around your house, क्या आप अपने घर के आसपास जाते हैं टॉयलेट करने के लिए या आप अपने घर में ही वॉशरूम यूज़ करते हैं। Who cleans it, और उस वॉशरूम को, उस टॉयलेट को कौन साफ करता है। How do you help in in keeping it clean, आप उस वॉशरूम को, टॉयलेट को साफ करने में कैसे हेल्प करते हो।
यूज़ ऑफ टॉयलेट, इसमें आपको टॉयलेट के यूज़ करने के बारे में आपको एक स्टोरी के मेथड से आपको बताया गया है कि सही तरीका कैसे है एक टॉयलेट को यूज़ करने का। Simi notice that her friend Billu was getting uncomfortable. Simi अपने दोस्त बिल्लू को नोटिस करती है कि वो बहुत ज़्यादा असहज महसूस कर रहा है। He was not talking to her, वो उससे बातें भी नहीं कर रहा है। Simi, Billu what happen, Simi क्या बोलते हैं बिल्लू को, क्या हुआ। You look so dull, तुम बहुत ज़्यादा थके हुए और परेशान लग रहे हो। Billu, I don't know how to use the toilet properly. Billu क्या कहता है कि मुझे पता नहीं है टॉयलेट को कैसे सही तरीके से इस्तेमाल करना है। Heera ma'am would be on her round and again she would scold me as usual for not using the toilet properly. Heera ma'am मुझे आज फिर से डांटेगी क्योंकि मैंने टॉयलेट को अच्छे से इस्तेमाल नहीं किया है। हमेशा की तरह हीरा मैम मुझे आज फिर डांटेगी क्योंकि मैंने टॉयलेट को अच्छे से यूज़, अच्छे से इस्तेमाल नहीं किया है। Simi, why don't you use the toilet properly then? Simi फिर क्या कहती है बिल्लू को, तो तुम टॉयलेट को सही से इस्तेमाल क्यों नहीं करते हो। Billu, I am scared that I would fall in the toilet pill. Billu क्या कहता है कि मुझे उस सीट पर बैठने से डर लगता है कि कहीं मैं उसमें गिर ना जाऊं। सिमी, हाउ स्टूपिड, कैसी बात करते हो। And now I know it is you and many of our friends like you who make our toilet so dirty by not using the toilet properly. अच्छा, तो मुझे अब पता चला कि तुम और तुम्हारे जैसे काफ़ी मेरे दोस्त टॉयलेट को सही इस्तेमाल न करने के कारण उसे गंदा कर देते हैं। Don't be scared, डरो मत, बी रिस्पॉन्सिबल, जिम्मेदार बनो।
How to be responsible,
आओ अब हम जानते हैं कि हम जिम्मेदार कैसे बन सकते हैं। Use the toilet by sitting properly. आपको जो टॉयलेट सीट है उस पर अच्छे से बैठना है। ऑलवेज फ्लश इट, आपको उसे हमेशा फ्लश करना है। विद वाटर आफ्टर यूज़, आपको उसे पानी से फ्लश करना है। वॉश your properly, अपने आप को अच्छे से क्लीन करना है, अपने आप को अच्छे से साफ़ करना है। वॉश योर हैंड्स थ्रॉटली, आपने अपने हाथों को अच्छे से क्लीन करना है। डिड यू नो, क्या आप जानते हो, for Gandhi ji one fiftieth birthday the Swachh Bharat Abhiyan was launched. जब महात्मा गांधी का 150वां जन्म दिवस था तो तब ये स्वच्छ भारत अभियान को लागू किया गया था। It is to help us realise that cleanness is everyone duty and responsibility. इससे हमें ये एहसास होता है कि जो हमें अपने आसपास सफाई रखनी चाहिए जी, स्वच्छ रखना अपने आप को, अपने आसपास के एरिया को, ये हमारी जिम्मेदारी है। Describe the toilet area in your school. आपका जो स्कूल का टॉयलेट एरिया तो वो कैसा है, आपको अपना एक्सपीरियंस लिखना है। इज़ क्लीन, क्या वो साफ था? वो क्लीन्स इट एंड हाउ, उसे कौन क्लीन करता था? How do you help in it, और उसमें आप कैसे हेल्प कर सकते हैं। उसमें आप कैसे हेल्प करेंगे? आप जब भी टॉयलेट यूज़ करते हैं उसके बाद आपको उसे प्रॉपरली क्लीन करना है, उसे फ्लश करना है विद वाटर। आप जैसा वॉशरूम साफ़ अपने लिए चाहते हो, आपको ऐसा वॉशरूम दूसरों के लिए भी साफ़ करके छोड़ना होगा, तभी आप किसी दूसरे से उम्मीद रख पाओगे, तभी आप किसी दूसरे से उम्मीद रख सकते हो कि वो भी उस टॉयलेट को साफ़ रखने में सहयोग करेगा।
Now Billu use the toilet responsibly. अब जो बिल्लू था वो उसे टॉयलेट का सही यूज़ करना आ गया था, अब वो पूरी जिम्मेदारी के साथ टॉयलेट को यूज़ करता था। He left it clean after its use and washed his hand. जब भी वो टॉयलेट को यूज़ करता था उसके बाद उसको साफ़ कर रखता था और अपने हाथों को अच्छे से वॉश करता था, धोता था। Do you leave the toilet as clean as you want it for yourself? क्या आप टॉयलेट को यूज़ करने के बाद उसे क्लीन छोड़ते हैं जैसा कि आप अपने लिए चाहते हैं? Enlist the times when you wash hands, when do you think your hands get dirty. आपको कब लगता है कि आपके हाथ गंदे हो गए हैं और आपको उन्हें क्लीन करने की ज़रूरत है अब। When all do you need to keep yourself clean? आप अपने आप को साफ़ सुथरा रखने के लिए क्या-क्या करते हैं? बाथिंग, आप नहाते हैं। ब्रशिंग टीथ, अपने टीथ को दिन में दो बार ब्रश करते हैं। क्लिपिंग द नेल्स रेगुलरली, अपने नेल्स को आप वीकली uh, एक बार आप उन्हें कट करते हैं। अपने बालों में आप ऑयलिंग करते हैं, डेली अपने हेयर कॉम करते हैं, आप डेली नहाते हैं। तो ये सभी काम आप अपने आप को क्लीन करने के लिए करते हैं। तो जैसे आप अपने आप को क्लीन रखते हैं ऐसे आपको वॉशरूम को भी क्लीन रखना है जब भी आप उसे यूज़ करते हैं तब।
Beautifully Lata house is decorated. आप देखिए कि जो लता ने अपने घर को कैसे अच्छे से डेकोरेट किया गया है। क्या आप भी अपने किसी स्पेशल ओकेज़न पर अपने घर को डेकोरेट करते हैं? When and how, कैसे और कब? आपको ये लिखना है, यहाँ पर इसका आंसर लिखना है। Ask your friends when and how they decorate their house. अपने दोस्तों से पूछना है आपको कि वो अपने घर को कैसे क्लीन रखते हैं। Name the things with which you decorate your house. आपको उन चीज़ों का नाम लिखना है जिससे कि आप अपने घर को डेकोरेट करते हो। तो यहाँ पर जो हमारा चैप्टर है वो कंप्लीट हो गया है। अब नेक्स्ट हम इन हम इसका solution करेंगे पूरा।
So let's start for the solution. First question है हमारा, what did Chhotu think when he looked at the pipe? जब वो छोटू है वो पाइप को देखता है तो वो क्या सोचता है? When he looked at the pipe, जब वह पाइप की ओर देखता है, ही थॉट that, उसने सोचा, he would save me from the hot cold rain and wind, कि जो वो पाइप है वो मुझे गर्मी से, सर्दी से, बरसात से और तेज हवा से बचा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how did Chhotu use the pipe? जो छोटू है वो उस पाइप को कैसे यूज़ करता है? Chhotu use the pipe as the home for live. Chhotu उसे अपने रहने के लिए घर के तरह यूज़ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which parts did Chhotu divided the pipe and its surrounding area? जो छोटू था उसने उस पाइप को और उसके आसपास के एरिया को कैसे डिवाइड किया था? He divided it into sleeping area, cooking area, cloth drying drying area, water storage area and guest sitting area. उसने उस पाइप को उसमें रहने के लिए भी बना लिया था, उसके बाहर उसने अपना एक किचन भी बना लिया था, उसने अपने कपड़े भी उसी में सुखाए और उसने एक वाटर स्टोरेज के लिए भी एक ड्रम सा रखा हुआ था साइड में, आपने देखा हो तो, और जो कि वाटर स्टोरेज के लिए यूज़ किया था। और साइड में उसने पेड़ के और उस पाइप के दोनों के बीच में एक शेल्टर डालकर और वहाँ पर उसने गेस्ट सिटिंग एरिया भी बना लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which part of this house will Chhotu like to spend most of his time? जो उसने वो घर बनाया था तो छोटू उसमें से सबसे ज़्यादा जो टाइम अब स्पेंड करना उसे कहाँ पर अच्छा लगता था? In the guest sitting area, क्योंकि वहाँ पर उसके दोस्त आते थे, उसके साथ उनके साथ वो बैठता था और अपना टाइम स्पेंड करता था, इसलिए जो उसे गेस्ट सिटिंग एरिया है वो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता था। Why do you think Chhotu invite Monu to live with him in the pipe? आपको क्या लगता है कि जो छोटू था उसने मोनू को अब उस पाइप में रहने के लिए क्यों इनवाइट किया होगा?
Because Monu searching for a home and the second is Chhotu feel better with him, he has a company at home. जो कि छोटू था तो वो घर की तलाश कर रहा था, उसने सोचा क्यों ना मैं इसको अपने साथ रख लूँ, उसको भी घर की ज़रूरत है और दूसरा मुझे भी किसी की ज़रूरत है, मुझे उसकी कंपनी मिल जाएगी घर पर और मुझे अच्छा फील होगा इससे। Who live who all live with you in your house. आपके घर में आपके साथ कौन कौन रहता है? I live with my parents, grandparents and my brother sister. आप चाहे तो इसमें, क्योंकि जो चैप्टर है उसमें एक एक का नाम पूछा है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, और आप चाहे तो mother, father, grandfather, grandmother, uncle, aunt, my cousins, brother, sister, जितना आप लिख पाते हैं आप उसमें लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Chhotu divided the pipe into different parts, write the names of different parts of your house. जैसे छोटू ने उस पाइप को डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया था, ऐसे ही आपने अपने घर को कैसे डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है उनका आपको नाम लिखना है। बेडरूम है होता है हमारा, ड्राइंग रूम है, किचन होता है, स्टडी रूम है, बाथरूम होता है और डाइनिंग रूम होता है। अगर आपके घर में और कुछ भी है तो आप उनके भी नाम इसमें लिख सकते हैं। How much time in a day do you spend in each part of your house. जो कि आपने अपने घर में पार्ट्स डिवाइड किए हुए हैं, आप उनमें अपना कितना टाइम स्पेंड करते हैं आपको वो इसमें लिखना है। ये टाइम मैंने अपने अकॉर्डिंग लिखा है, आप अपने अकॉर्डिंग इस टाइम को घटा बढ़ा सकते हैं। जैसे कि किचन, किचन में हाफ आवर, स्टडी रूम में फाइव आवर, डाइनिंग रूम में टू आवर, ड्राइंग रूम में वन आवर, बेडरूम में एट आवर और बाथरूम में हाफ एन आवर। आप इस टाइम को अपने अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, is there any part of your house, write a particular member of your family spends more time. आपके घर का कोई एक ऐसा पार्ट जहाँ पर आपकी आपका कोई फैमिली मेम्बर सबसे ज़्यादा अपना टाइम स्पेंड करता है, तो वो मैं अपने अकॉर्डिंग लिख रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग इस चीज़ को लिख सकते हैं। Yes, my mother spends more time in the kitchen. जो मेरी मदर है वो सबसे ज़्यादा टाइम उनका किचन में स्पेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in there any part of your house where a particular family member never goes और goes for a short time. क्या आपकी फैमिली मेम्बर कोई, क्या आपकी फैमिली में कोई ऐसा मेंबर है जो किसी पर्टिकुलर प्लेस पर या तो जाता ही नहीं है, अगर वो जाता है तो बहुत ही कम टाइम के लिए जाता है।
My grandfather goes to the kitchen for a very short time. जो मेरे दादाजी हैं वो बहुत कम टाइम के लिए किचन में जाते हैं। आप इसमें फादर भी लिख सकते हैं, आप इसमें ग्रैंड मदर भी लिख सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग, अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इसका आंसर लिख सकते हैं। Do you keep your house clean and how? क्या आप अपने घर को साफ रखते हैं? अगर आप अपने घर को साफ रखते हैं तो कैसे? यस, हाँ, I do keep my house clean, मैं अपने घर को साफ रखती हूँ। We clean it using broom and mop. मैं आप उसे क्लीन कैसे करते हो? झाड़ू से और, अ, पोछे से आप उसको क्लीन करते हो, किसी रफ कपड़े से। Who all help to keep your house clean? आपके घर को क्लीन करने में आपकी कौन-कौन हेल्प करता है? Maid, my mother and sometimes I also help my mother in this work. Maid, uh, घर को क्लीन करने में हेल्प करती है और मेरी मदर है, और कभी ऐसा होता है कि मैं भी अपनी मदर की हेल्प करती हूँ घर को क्लीन करने में। आप अपने अकॉर्डिंग इसका, इस क्वेश्चन को भी लिख सकते हैं। Where do you go to freshen up in the morning? आप फ्रेशन अप होने के लिए कहाँ जाते हो मॉर्निंग में? In toilet. Why, where do you throw the garbage of your house? अपने घर के कूड़े को आप कहाँ पे डालते हो? इन द गार्बेज बिन, कूड़ेदान में आप घर के कूड़े को डालते हो। Is the area around your house clean? क्या आपके घर के आसपास का एरिया क्लीन होता है? हाँ, जो मेरे घर का आसपास का एरिया है वो क्लीन रहता है। Yes it is. Do you use a toilet in और अराउंड योर हाउस? जो आप टॉयलेट यूज़ करते हो, आप घर में यूज़ करते हो या घर के बाहर जाकर यूज़ करते हो? तो इन द हाउस, जो आप टॉयलेट होता है वो घर के अंदर होता है और जो आप टॉयलेट यूज़ करते हो वो घर के अंदर ही करते हो, आप बाहर खुले में नहीं जाते हो। वो क्लीन्स इट, जो आपका टॉयलेट है, टॉयलेट के बारे में बात कर रहे हैं ये कि जो आपका टॉयलेट है उसे कौन क्लीन करता है, तो मेड क्लीन्स इट। आप चाहे तो अपने अकॉर्डिंग इसका आंसर लिख पा लिख सकते हो, मैंने अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग इसका लिखा है। How do you help in keeping it clean? आप यहाँ पे भी उन्होंने टॉयलेट की बात की है कि आप टॉयलेट को कैसे क्लीन रखने में हेल्प करते हो, तो by making sure that it is clean after I use it. जब भी मैं टॉयलेट को यूज़ करता हूँ तो उसके बाद उसको आप फ्लैश करते हैं और उसे पानी से वापस से क्लीन कर देते हैं। आपको वॉशरूम को ऐसे ही क्लीन रखना है जैसा कि आप अपने लिए चाहते हो। Okay. Is there any special way in which you decorate your house, when and how? कोई ऐसा स्पेशल ओकेजन होता है जब आप अपने घर को डेकोरेट करते हो, कब और कैसे? Yes, on the occasion of Diwali we decorate our house with beautiful rangoli, diyas and colourful lights.
कि हम जो दिवाली पर अपने पूरे घर को अच्छे से डेकोरेट करते हैं रंगोली से, दिया से और कलरफुल लाइट की हेल्प से हम उसे क्लीन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें हमारा, name the things with, with which you decorate your house. आपको उन चीज़ों के नाम लिखने हैं जिनकी हेल्प से आप अपने घर को डेकोरेट करते हैं। तो we decorate our house with flower pots, diyas, lights, sceneries and wall painting etcetera. आ, हम अपने घर को आप फूलों के जो छोटे-छोटे गमले होते हैं उनसे आप अपने घर को डेकोरेट करते हो, सजाते हो, दियों से, आप लाइट से सजाते हो, ब्यूटीफुल पिक्चर्स होती है, सीनरीज होती है वॉल पर, पेंटिंग्स के द्वारा आप उनको अपने घर को अच्छे से सजाते हो। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको इस चैप्टर का पूरा सॉल्यूशन भी अच्छे से समझ आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है, अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, bye bye, good day.